Hello friends, Kayana kitchen में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं आलू का bread paratha. ये खाने में बिल्कुल भी सैंडविच जैसा नहीं लगेगा। तो चलिए आज हम बनाते हैं bread paratha. इसके लिए हमें क्या क्या लेना होगा ये हम देखते हैं। सबसे पहले मैंने इस चार बॉयल आलू ले लिए थे जो मैंने कद्दूकस कर लिए थे। और अगर आप मैश भी करना चाहते हैं तो मैश भी कर सकते हैं, बट कद्दूकस करेंगे तो ये अच्छे से मैश हो जाता है, मतलब अच्छे से एक भी गुठली नहीं रह जाती आलू की। और मैंने अब इसमें दो से तीन स्पून मुझे धनिया डालना है। मैंने बारीक कटी हुई डालनी है। इसमें जो भी आप चीज़ मतलब प्याज या जो भी आप डाल रहे हो वो बारीक ही कटी होनी चाहिए। मैंने ये दो से तीन स्पून धनिया डाल दिया है बारीक। मैंने एक हरी मिर्च कट की है। अब इसमें मैं रेड चिली पाउडर ऐड कर रही हूँ वन स्पून। आप वन या जो भी आपका टेस्ट के अकॉर्डिंग हो, जैसा भी आप चट्टा खाते हैं। अब हम इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे। इसमें भी मुझे वन स्पून ऐड करना है। और अब मैंने लिया है Amchoor पाउडर वन स्पून खटाई, और ये मैं ऐड करूँगी। और मैंने बारीक कटी हुई प्याज, बिल्कुल बारीक महीन एक मैंने ली थी बड़ी, उसको मैंने कट किया है और ये मैं इसमें ऐड करूँगी। और मैंने ये ऐड कर दिया। इसमें जो भी आप डालेंगे बारीक की कटी हो, नहीं तो ये फिर ब्रेड में जब वो आप भरेंगे तो टिक्की बनाएंगे उसकी, तो वो मतलब बाहर निकल जाएगा, फैल जाएगा। इसमें बारीक ही सारा मुझे ऐड करना है। अब इसमें Salt टेस्ट के अकॉर्डिंग, और मुझे कम डालना है क्योंकि ब्रेड में ऑलरेडी Salt होता है, नमक होता है। अब हम इसको मैश कर लेंगे अच्छे से, मुझे एक डो बन जाए टिक्की टाइप का। और वो ये देखिए मेरा बन के रेडी हो गया है। और अब हम इसमें हाथ में ऑयल लगाएंगे ताकि ये चिपके ना और अच्छे से हमारा टिक्की बन जाए, डो बन जाए। अब मैंने एक हाथ में अपना ले लिया है। अब हम बना रहे हैं। ऐसे ही करके हमें ज़्यादा बड़ी नहीं बनानी है, बाद में हम ब्रेड के साइज़ का कर लेंगे। अभी हमें ऐसे ही सारी एक एक करके बना लेंगे। जैसे मैंने ये एक बनाई है, अब हम ऐसे ही सारी मैं बना लूँगी पेस्ट का। और मैंने ऑयल ऑयल बिना अगर लगा के आप बनाएंगे तो ये हाथ में चिपकेगा, और अगर आपने ऑयल लगा लिया है तो आपको ये आसानी से सारे आपके बन जाएंगे। अब मैं देखिए मैंने ये बना लिया है। अब हम ब्रेड को कट करेंगे। तो आइए ब्रेड को हम कट करते हैं। ये मुझे ऐसे ही सारी बना लेनी है। ये मैंने सैंडविच वाला ब्रेड लिया है, बड़े ही साइज़ का ब्रेड की ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पे। और ये आपके पास कोई भी ढक्कन हो, जैसे कोई भी, जैसे आपके पास हो किसी भी डिब्बे उब्बे का, ये मैंने सर्कल में नाइफ़ से या चाकू से मैंने काट लिया है। ये अच्छे से कट गया है।
और ये बहुत ही ईजिली कट जाता है। और ये देखिए एकदम, और इसकी बहुत ही मतलब अगर ये कट नहीं रहा है या जो भी है तो एक ये मुझे ऐसे ही सारे कट करके निकाल लिया है मैंने। और इसके क्रम्स को मुझे फेंकना नहीं है, ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि इसका हमें क्या करना है।
बेलेंगे।
ये बहुत ही यूज़ होता है अच्छे तरीके से।
अगर ये बेलते समय टूट जाएगा, टूट रहा है आपका, तो ये आप गीले कपड़े पे थोड़ी देर के लिए रख सकते हैं।
और ऐसे ही मैंने चार पांच मैंने सारे काट लिए हैं। और अब हम बेलेंगे और इसको बहुत ज़्यादा नहीं बेलना है।
और इसको बहुत ज़्यादा लंबा नहीं बेलना है, देखिए हल्के हाथों से ही बेलना है ये, आराम आराम से, जिससे ये टूटे ना। ये देखिए ये इतना हो गया, बेल लेंगे। देखिए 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 बिल्कुल भी नहीं टूट रहा है। अगर ये टूट रहा है तो बस कुछ नहीं करना है, इसको गी, गीले कपड़े में आप करके थोड़ी देर के लिए रख दीजिएगा तो बेल जाएगा आपका। इसमें वाइट तिल ले लेंगे, सफ़ेद तिल फैला लेंगे ऐसे, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स भी फैला चिली फ्लेक्स भी फैला लेंगे हम। और अब हम इसको रख के एक बार हल्के हाथों से फिर से बेल लेंगे को ऐसे ही ये बस बेल लेना है। ये चिपक गया है हमारा, लग गया इस पर। अब हम इसमें और अब हम इसमें ये देखिए ये हो गया है। और अब हम इसमें पेस्ट रखेंगे। ये पेस्ट को थोड़ा सा इसके साइज़ का हल्का सा कर लेंगे। देखिए अब हमने इसमें ये ऐसे रख दिया है। अब हम ये लगाएंगे यहाँ पे, हम गीला। अब हम इसको ये हम देखिए हल्की आराम आराम से कि ये टूटे ना। कि देखिए पूरी तरीके से पैक हो गया है। अब हम इसको हल्का सा पानी लगाना है, ज़्यादा नहीं, हल्का सा। हमको वापस से ही रिपीट करना है। थोड़े से तिल और ये चिली फ्लेक्स। इसको एक बार हल्का सा और बेल लेंगे। ये देखिए, ये आपका मटेरियल अंदर वाला बिल्कुल बाहर नहीं आना चाहिए। अगर ये आ रहा है तो ये एक बार और अच्छे से सेकने से पहले चिपका लीजिएगा, बहुत ज़्यादा नहीं बेलना है। ये देखिए, ये देखिए, ये मेरा अब ये देखिए अब मेरा ये बन के रेडी है। अब हम इसको सेकते हैं। आइए हम लोग सेकते हैं।
मैंने इस एक पैन ले लिया है। अब मैं इसमें बटर लगाऊंगी। हम इसको सेकेंगे। देखिए, ये बहुत ज़्यादा लो भी नहीं रहेगी, बहुत ज़्यादा हाई भी नहीं रहेगी, मीडियम लो पे रहेगी गैस आपकी। अब हम इसको सेक सेकते हैं।
हमको ऐसे ही सेकना है, बहुत ज़्यादा हाई पे फ्लेम नहीं होना चाहिए गैस, वरना ये जल जाएगा।
इसका नीचे का
अभी ये सिक रहा है,
दो तीन मिनट बाद ये हमें ये कि अब ये हो गया है नीचे से। एक बार ये देखिए, ये एकदम क्रिस्पी बनेगा और बहुत ही Yummy बनेगा, बिल्कुल सैंडविच जैसा टेस्ट नहीं आएगा और आटे से भी बिल्कुल अलग है ये। आटे का जो टेस्ट आता है उससे भी बिल्कुल अलग है। आप ये ट्राई ज़रूर करिएगा। अगर आप अनियन नहीं खाते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। ये देखिए, अब ये मेरा हो गया है और अब हम इसको निकालते हैं।
ये मैंने नॉन स्टिक से अब मैंने ये निकाल लिया है और ये मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। और ये अब मैं इसको टमाटो केचप या सॉस से मैं गार्निश करूँगी। और ये देखिए मैंने कट भी कर लिया है, बहुत ही अंदर तक पक गया है। और ये देखिए कलर भी कितना अच्छा है। और आप धनिया टमाटर या टमाटो केचप जो भी आपके पास हो, और आप भी खाइए और मैं भी चलती हूँ खाने।
Hi. Subscribe to my channel if you love cooking and also press the bell icon so you can get latest videos.
तो thanks for watching.